Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 36 साइज़ की कटोरी ब्लाउज की कटिंग बताऊंगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने 14 इंच लंबाई ली हुई है। आपका ब्लाउज की लंबाई जितनी है आप उससे वन इंच एक्स्ट्रा लें। और ये देखिए, इस तरह से नीचे साइड से हमने पेपर को सीधा किया है और इसके बाद हम एक्स्ट्रा पेपर को कट करके हटा देंगे। तो ये देखिए, हमने एक्स्ट्रा पेपर को कट करके हटा दिया है। और इसके बाद हम यहाँ पर नेक विड्थ ले रहे हैं बैक साइड के लिए 2.5 इंच यानी कि ढाई इंच, और यहाँ पर हम 3 इंच ले रहे हैं शोल्डर के लिए। तो ये देखिए, टोटल हमारा 5.5 इंच आ रहा है। और इस तरह से हमें सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और यहाँ से हमें लेना है सिक्स इंच आर्म होल के लिए। तो ये देखिए, इस तरह से हमें सिक्स इंच पर एक मार्क करना है। तो ये देखिए, इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद हमें चेस्ट का वन फोर्थ लेना है। तो थर्टी सिक्स का नाइन आता है, one fourth plus two inch extra margin लेना है। आप चाहे तो डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर डेढ़ इंच की गोलाई देंगे आर्म होल के लिए। तो इस तरह से आप तिरछी लाइन ड्रॉ कर लीजिए और इस तरह से डॉट डॉट करते हुए गोलाई दे दीजिए। तो इस तरह से आसानी पड़ती है। और ये देखिए, नीचे साइड हमें इस तरह से हल्का सा हाफ इंच डाउन करना है। और इसके बाद हम बैक साइड की लंबाई लेंगे नाइन इंच और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद राउंड शेप देना है। आप चाहे तो कोई सा भी शेप दे सकते हैं अपनी पसंद का। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने राउंड शेप दे दिया है। और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आर्म होल कट कर लिया है और अब गले की कटिंग करनी है। तो ये बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसी तरह का पेपर लेंगे और बैक साइड को ड्रॉ कर लेंगे दूसरे पेपर पर। आर्म होल की साइड हम जैसा है वैसा ही रखेंगे और नीचे साइड से भी हम जैसा है वैसा ही रखेंगे। चेंज हमें गले पर करना है फ्रंट साइड का। तो यहाँ से हम लेंगे सिक्स इंच और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे।
और राउंड शेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें राउंड शेप देना है। और इसके बाद हमें यहाँ पर आर्म होल की साइड हाफ इंच का शेप देना है फ्रंट साइड के आर्म होल के लिए। तो ये देखिए इस तरह से हमें शेप दे देना है आर्म होल का। और इसके बाद हमें बेल्ट के लिए थ्री इंच पर मार्क करना है इस तरह से। और इस साइड हमें ढाई इंच लेना है और इन दोनों निशानों को आपस में जॉइंट कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें जॉइंट करना है। और इसके बाद हमें कटोरी के लिए मार्क करना है।
तो कटोरी कितना लेना है इसका आसान तरीका बताऊंगी आज मैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, टू इंच साइड से लेना है जितना आपने मार्जिन लिया है, और इसको मिला देना है, सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सीधी लाइन ड्रॉ कर दिया है। और हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक इंची टेप को रखना है और इस पार्ट को हमें तीन भाग में डिवाइड करना है। तो ये देखिए थ्री इंच के आसपास आ रहा है। तो इस तरह से हम थ्री इंच पर मार्क कर देंगे और इसके साइड से भी हम माप करके देख लेंगे। तो ये देखिए सिक्स इंच के आसपास आ रहा है। और यहाँ से हम लेंगे वन इंच गले की साइड से और आर्म होल की साइड से हम टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे, यानी कि ढाई इंच। और इस तरह से डॉट डॉट करते हुए कटोरी का शेप दे देना है। तो ये देखिए कटोरी रेडी हो चुकी है हमारी। और नीचे साइड से भी हम वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे और पेपर को कटिंग करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, katori blouse cutting करने का सबसे आसान तरीका। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें बेल्ट को अलग करना है, इसके बाद हमें कटोरी को अलग कर लेनी है। तो ये देखिए ये हमारी कटोरी वेस्टेज है, इसकी जगह पे हम बड़ी कटोरी तैयार करेंगे। तो एक पेपर लेना है हमें और इसके ऊपर हमें कटोरी को जैसा है वैसा ही चारों साइड मार्क कर लेना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मार्क कर लिया है और अब इसके बाद हमें सेंटर निकालना है इसका और सेंटर में हमें डेढ़ इंच लेना है नीचे। तो ये देखिए इस तरह से हमने डेढ़ इंच पर एक मार्क किया हुआ है और साइड से अभी हमें डेढ़ इंच लेना है और स्केल से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए। तो ये देखिए मैंने मार्क कर लिया है और अब इस साइड हम हुक पट्टी के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे और इस साइड भी हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे और इस तरह से दोनों निशानों को जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए इस साइड हमें इस तरह से जॉइंट कर देना है और इस साइड भी हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक जॉइंट करना है डॉट डॉट करते हुए। तो ये देखिए यहाँ से हमें लेना है ढाई से तीन इंच आप ले सकते हैं। सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है हमें और जितना हमने एक्स्ट्रा बढ़ाया है कटोरी उतना हमें यहाँ पर टक्स देना है। तो हमने यहाँ डेढ़ डेढ़ इंच बढ़ाया था, तो इस तरह से हमने डेढ़ डेढ़ इंच का टक्स दे दिया है और अब हमें कटोरी को कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, katori blouse को हमें अच्छे से कट करना है। बिल्कुल हमने मार्क किया है वही हमें कट करना है। तो ये देखिए हमारी कटोरी भी रेडी हो चुकी है। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम पेपर लेंगे और मार्क करेंगे आप फाइव इंच पर। आपको जितनी लंबाई चाहिए आप उतनी ले सकते हैं। मैं यहाँ फाइव इंच ले रही हूँ और इस तरह से सीधा कर लेंगे पेपर को। और इसके बाद हम हाफ इंच छोड़ते हुए बैक साइड का शोल्डर के पास इस तरह से आर्म होल नापेंगे। तो ये देखिए यहाँ टेन इंच आ रहा है, तो हम यहाँ पर लंबाई टेन इंच लेंगे। तो इस तरह से टेन इंच पर मार्क करना है और एक्स्ट्रा पेपर को कट करके हटा देना है।
और अब हम यहाँ से जितना हमने एक्स्ट्रा लिया है 2 इंच मार्जिन उतना मार्क कर लेंगे और ढाई इंच की गहराई दे देंगे। और यहाँ से लेकर यहाँ तक हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है और स्लीव्स का शेप देना है हमें। तो इस तरह से डॉट डॉट करते हुए स्लीव्स का शेप देना है। और स्लीव्स का जो बॉटम है यहाँ सिक्स इंच है plus two inch extra margin. तो ये देखिए इस तरह से हम मिला देंगे लाइन को और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी स्लीव्स की कंप्लीट हो चुकी है कटिंग। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friends.